लड़ाई हुआ, हम कहां कहां गया था, पाकिस्तान गया था, कराची साइड, एकातार में बगलादेश, धाका साइड, उसे पहले तो चाना से भी लड़ाई सामिल था कुछ ऐसे जगाई थी, जिस जगाँ पर यूध होता था, यूध बांद नहीं हुआ था, तो घटना है 1965 से 1971 के बीच में, जब हमारा इस इसाई आदिवासी चाचा और उनके साथी लोग, चर्खंड का एक जगाँ पर ट्रेनिंग किये और ट्रेनिंग खतम करने के बाद में, ये लोग यूध करने के लिए जाते हैं, पाकिस्थान हो या फिर बंगलादेश हो, ऐसे से जगाँ पर यूध करने के लिए जाते हैं, और इस चाचा ये भी कहते हैं कि मैंने उस यूध में काई सारे लोगों को भी उड़ा दिया है, फिर ऐसा वक्त आया कि मेरे को भी गो यहीं मिला है तो चलिए हम लोग इस वीडियो को आंद तक देखते हैं कि इस चाचा ने कैसे कैसे जुएन किया और फिर कहा कहा लड़ाई करने के लिए गया कैसे लोगों कूड आया फिर कैसे घयाल हुआ फिर आज उसके साथ में क्या-क्या वीतर है वो सबकुछ हम लोग इस सबसे पहले अब आपना नाम बताइए सामुल कंडिर जुर्दक जरा टुली जुटत था अच्छा चलाता था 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 फाजी का मांग आ गया कि आम चला गया बहले काने के लिए में खाटी में सब्सक्ता हां फाटी में इनषडी सेंट में साठी दो तारीक दाफव महिना था जी जी जिन बहले हुआ जोसी दिन बहले हुआ उसी दीम को दाथ है कि अपना दनापूर उच्छा तेर्णी के सेंटर है तो यह था शाख आज कादु जाता है न बाहर करके, छे महीन अभाग जोगा टेरिंग करें और आज कर तो लाडना तो नहीं है, आज कर तो कागा से लाडते हैं, हम आमने सामने मुर्गा जैसा है. तो फिर क्या आवा ट्रेनिंग के बाद बदा ये पुरा काने? तो जाती साथ से मिल जूड कर एक साथ टेरिंग किया, पर बाद कसम खा लिया, एक मैन अगा छोटी भैज ये घार, एक मैन अगार में पुरा हो गया, तब फिर कंपने जोएं का लिया. तो ये बताये, जब ड्यूटी जोएं कि उसके बाद से अप फिर आगे क्या क्या हुआ आपके साथ? कहां कहां ड्यूटी किया? ड्यूटी किया, हम दोग टेर्डिंग सेंटर से दोसरा दोसरा बाटालियन भैज दिया है. महाने, पहले बताली में तो हम फोस बिहार में था कुछ दिन, उसके बाद सेवेन बिहार में कुछ दिन, उसके बाद सिक्ज बिहार तेन बिहार से हम रिच्टार आया है. तो लडाई कहां कहां हुआ था? लडाई हुआ, हम कहां कहां गिया था, पाकिस्तान गिया था, कानाची साइड, और एकातार में बंगलादेश, धाका साइड, उसके पहले तो चाना से भी लडाई सामेल था. कौन साइस भी था? बाशट में. बाशट में. ौपरी रंगंनाु साइड, जब दूद नड्यार्ट किसुंए को चाना था, क्याम कहां प画सके कुछ ें। दू भी लडाई मेंने था, को और ग्रोडाई हो में था, आद हुआ 6 फ़ड जा में शाखा लुए रहा तु SteomuÓ से उन है। जब देन वह कांपँ मेच हुआ है। सहोक के ऊधाज नाएंग अत्जा थाया है। साभधान कारें तो साभधान कारें था तो साभधान अवाज obese약 थाया करें थाज़ थाया हुआ है। जुर्मन को काई से मारेंगें थाहिएiverse। जब देखा जिया तो बेगा हुकम भी उन्हारू से अपका जब लडाई हो रहा है तो तो कैसे लड़े थे क्या-का था आमने सामनी क्या था कैसे अमने साने बहुत जांगाल पाड़ा बहुत प्रॉट तो कोई ऐसा था दुसमन जो की सामने आ गया है और रहें जो को बेगा पडर से फान कहां है आमने सामने से लानाism एक भी अब नाज मतलब सने है दुझाम समय सही है वह जजजँन कुह है है कि अब कहो अब उड़ा दिये हो उस लडराई में कई ताम दुसमन को ओडा दीये हों गजा आ अब लड़ाई में दिखा ये यह धर तो गोलिक निषान नहीं दिखे यह दूसरा डूसरा ने गोलिया है नीचे पर फिर भी हम आईसा करके जा रहा हूं बंदू के चाहने लगा तो पांजे ऻीधा रा हुर चालने लागा तो पैर्से जिन जिन लागी है तो तौद्ध अब देखा नहीं, पेंट दचेदा हैं. अब आपको गोली लग गया और आपको पता नहीं जलाए? आपको पता नहीं जलाए? आइसा भेर है गुगा, दारा आपको पूछु नहीं. नहीं लगा? थाप खूण गोली जलाए आपको जड़ें, जहाँ जोली है, खुट जीटते के सारे, पाचार पाचार 차प परलागरी. तो आपको पता चलाए? पता जलाए. अब आपको पता चलाए. तब आपको पता चलाए जलाए. वे आटार गार अःँ, आइसा हुगा, आइसा हुगा, चुप-चौप, आइसा शिख्रे मिलता है। कोई आपको बुछी जब लाग गया तो आइसा-इसा मात करो, इधाइसा करो, बढ़त के धारे रहो… दाले रहो, नहीं तो उसमें आवर निशन लागेगा और आवर फायर कारेगा. अच्छा, इदना अपो काँ अच्छा अभीता है। अगाले एक्षो नाम है, हिंदुस्तान का आखिटेस्टान सिल्चर है, है कि नहीं? मुआसे हवाई जाज नहीं हो चाड़का की अदूसमन को जामकाने के जिए कालकाटा, दाकोटा में, इक ठोग जाज होते हैं रहते हैं, भीच में खाली रहता हैं, है कि रेज? तो फिर है ना साथ आदमी था होलो एक चो तो पिंतूस ले जो उरिशा बला तीन गो चैभासा बला तीन दू आदमी राशी बला तो आप लोग सब हथ्यार लेके आया थे थे हाँ हथ्यार लेके आया था इसे सामय लड़ाई हो रहा था ना कोई रोक टोक नोई जी शोटो ने घुसो गे ला तो आप क्या खागा बलो ना दसनाय पारसा के सामय हाँ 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 तो उसके बाद हथ्यार को क्या किया जामा किया वापस हाँ हाँ जामा का दिया हुड हाँ हाँ जामा का दिया हुड हाँ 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 आपना एक कम्पानी में, काइसे हैं, अलाक पाठी हो राट में तो लेट नहीं था, यह आदमी का नाम, फालना फालना चेहना, और एक ठो, हम दो का उफषर था, सेकंड लेप्टिन, उसके साथ, कहाद को जामा काने के लिए कलकाता है, कलकाता कील्दा में, जामा कर दिया है, इसके बाद, साथ, और उक खाना कहाँ जाएं, तो, पेलेण का अरिया मेहर में गोछा दीया है, जामा उसके भी खाना दीजिए, और ना पीरा में दीजिए, तो भी तो हम लोक नाहीं पूचा अंचा आप कहाँ भेटाएंगे बहल कर कर दो, नहीं पूचा पूचा अपू तो आप लड़ाई लड़ चुके हैं देश के लिए आपको सरकार के दुआरा क्या-क्या मदद मिलाया भी तक कोच मदद नहीं मिला हाथों मैंने पैंसान आने टाइम है छे हाजार पैसा हाथों हाथ दिया कोई सामनों नहीं दिया आउर लोग को हाथज स्चीह असान नहीं मिलाई देखने लिए आपको गांकर में हुए आपको रुछ मेरा फाजिया है फाथा ब देख姿 किया हाथों हर बिच्जो भोल्खा है étape ॉरा हम लोग देखाने नहीं किया देख़ग है तो लिए नहीं की अमरेने देख़ग है थैं पैसा ही भीया आपना डेरेस और कुछ नहीं और अब तक जैसे कि अब तक कुछ नहीं जिला परशासन दुआरा ऐसे लोगों को सम्मानित क्या जाता है मतलब 26 जनवरी 15 अगस्त में आपको कभी बुलाया गया है क्या बुलाता है वो मुराबादी में मेटें की काने के लिए कौन बुलाता है वो वो तो पूरा आप लोगों का साथी की सरकार के दोलाता है तो जिला में कभी सम्मानित क्या गया है पूटी जिला में कभी 15 अगस्त्य चबीश डिन वरी के दिन कभी स्टेज पे बुलाया है आपको नहीं बुलाए है ऐसे ही जोपडीनों मगहर ये टूटा-फूटा किसी तरह से मिटी के दिवार को बाहर से पेंट्वेंट करके चमका दिया गया है। सरकार को चाहिए कि ऐसे लोगों को आगे लाना चाहिए, इसे लोगों को भरपूर्पूर मदद करनी चाहिए। तो आप सभी लोग देख पाए दोस्तों कि इस इसाई आदिवासी चाचा ने अपने समय में अपना जिंदेगी को दाओं पे लगा कर हमारा देश के लिए लड़ाई किया और लड़ाई करते वक्त उसको ना जाने क्या-क्या संघर्ष का समना करना पड़ा होगा और आप लोग देख भी पाए कि उसका पैर में गोली लगा था फिर वो घायाल भी हो गए थे परमिश्वर का असिस और क्रिपा से वो सुरक्षित रहे उसको ऐसा कुछ ज़्यादा नुक्सन नहीं हुआ और आज तक भी वो परमिश्वर की दया से जीवित है लेकिन आप सभ करणादगी को दाओं पे लगा कर लेकिन आज सरकार ने उनको अनदेखा कर रहा है और आप लोग देख सकते हैं कि उसका परिश्थिति अभी कैसा है तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक सैर करो ताकि लोग जादा से जादा दोस्तों तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए इतना ही सभी को फिर सेगवर जैसु धन्यवाद